नमस्कार साथियों आज के इस वीडियों में देखने वाले हैं कम्प्यूटर से लेटेट अती महत्पुन फुल फॉल फॉर्म फ्रेंट्स यह जो भी फुल फॉल फॉर्म मैंने सॉट लिस्ट किया है यह आपका आरारबे एंटीपेसिस सीबीटी वन के एकजाम में कई बार पूछा गया है कई बार रिपीट हुआ है और फ्रेंट्स आपका सीबीटी टू के एकजाम के अंदर भी इसके रिपीट होने की प्रबल संभावना बनती है इनमें से फ्रेंट्स पहला नमबर यदि कोसन आप देख रहे होंगे यूएसबी का फुल फॉर्म उनिफॉर्म सीरियल ब्रस है जो कि आपका लेवल 6 के अंदर भी पूछा गया था तो चलिए फ्रेंट्स देख लेते हैं महतपून फुल फॉर्म इसके अलावा मैं आपके लिए एक और कंप्यूटर के वीडियो लाओंगा जिसमें महतपून प्रसनों का संग्रा होगा और वो आपके लिए महतपून होगा तो देख सकते हैं फ्रेंट्स पहला फुल फॉर्म आपके लिए है वही NIU का फुल फॉर्म Network Interface Unit Network Interface Unit ठीक है NIU का वही ISP की बात करें तो Internet Service Provider ISP का फॉर्म Internet Service Provider हो जाएगा वहीं फ्रेंट्स से CLI की बात करें तो CLI का आपका फुल फॉर्म जो है वो Command Line Interface हो जाएगा ठीक है command line interface आपका CLI का full form हो जाएगा www का full form तो आपको पता है फ्रेंट्स worldwide wave वहीं PDF का कई बार पूछा गया है तो portable document format यहाँ पे आप गलती से file मत मार के आ जाईएगा इसका full form हो जाएगा last में format ठीक है portable document format वहीं JPG की बात के रे फ्रेंट्स तो joint photographic experts ग्रूप हो जाएगा JPG का joint photographic experts ग्रूप हो जाएगा ठीक है अगला दीखे फ्रेंट्स आपका है ASCII ठीक है American Standard Code for Information Interchange American Standard Code for Information Interchange फ्रेंट्स यह जो भी मैंने short list किया है full form वाले कीज का यह सब का सब जो है वो कई बार NTPC-CBT-1 के एकजाम में repeat हो चुका है तो फ्रेंट्स इसकी प्रबल समभावना बनती है कि आपके लेबल 2, 3, 5 के एकजाम में यह पूछा जाए मैं फ्रेंट्स ADSL की बात करें तो asymmetric digital subscriber line हो जाएगा asymmetric digital subscriber line हो जाएगा मैं एक बार फिर से आपको recall कर वा जेता हूँ फ्रेंट्स इस बार नीचे से recall कर लेते हैं तो ADSL का full form asymmetric digital subscriber line ASCII का full form American Standard Code for Information Interchange JPG का full point Joint Photographic Experts Group PDF का portable document format वही www का worldwide wave ठीक है और उपर से देख लेते हैं फ्रेंट्स यहाँ पे यहाँ पे CLI का full form command, line, interface, ISP का internet, service, provider NIU का network, interface, unit, URL का uniform, resource, locator, USB का universal, serial, bus ठीक है इसके अलावे फ्रेंट्स आगे देख लेते हैं प्रोटोकॉल से सम्मादित महत्पुन full form तो सबसे पहले IP का internet, protocol, TCP का transmission, control, protocol FTP का file, transfer, protocol, HTTP का hypertext, transfer, protocol महीं फ्रेंट्स, HTTPS का आपको पूरा protocol तक याद कर लेना है और अंत में आपको secure याद कर लेना है कभी कभी फ्रेंट्स प्रस्ट में आपको यह भी पूछ देगा कि last में जो S सब्द है उसका full मतलब क्या होता है तो आपको याद रखना होगा कि S का मतलब होता है secure ठीक है IP का full form, internet, printing, protocol मैं फ्रेंट्स, WAPP का full form, wireless, application, protocol आगे देख लेते हैं फ्रेंट्स, PPP का full form, point, two, point, protocol एक बर मैं नीचे से आपको recall करवा देता हूँ फ्रेंट्स, PPP का full form, point, two, point, protocol WAP का wireless, application, protocol IPP का internet, printing, protocol HTTPS का तो hypertext transfer, protocol, secure यदि इसमें S का मतलब पूछ ले तो आपको answer करना होगा secure HTTP का hypertext transfer, protocol वहाई फ्रेंट्स, FTP का file transfer, protocol वहाई फ्रेंट्स, TCP का transmission, control, protocol हो जाएगा IP का internet, protocol हो जाएगा आगे देख लेते हैं फ्रेंट्स, आगे है आपका programming language से समन्दित full form तो आपको कम से कम इसमें 3 याद कर लेना है कुछ और होगे फ्रेंट्स, total आपका 5 होगा तो पांचों आपको याद कर लेना है HTML की बात करें तो hypertext markup language COBOL को देखें फ्रेंट्स, तो common business oriented language वही SQL कई बार पुछा गया है फ्रेंट्स, तो structured query language ठीक है, दो और है फ्रेंट्स, इनको भी आपको याद कर लेना चाहिए एक आपका basic और एक fortron देखें फ्रेंट्स, तो beginners all purpose symbolic instruction code वही फोटोन की बात करें तो formula translation एक बार नीचे से recall कर लेते हैं फ्रेंट्स, फोटोन की बात करें तो formula translation, basic का beginners all purpose symbolic instruction code वहीं फ्रेंट्स, SQL को देखें तो SQL का हो जाएगा आपका structured query language COBOL का common business oriented language वहीं HTML का hypertext markup language तो friends आपको वीडियो कैसा लगा, comment section में जरूर बता है मैं जल्दी एक वीडियो आपका computer के लाने वाला हूँ तब तक के लिए नमस्कार